दुनिया भर में थमती बिजनेस एक्टिविटी की वजह से घटी डिमांड और सऊदी अरब, ईरान और रूस के बीच प्राइस वॉर के चलते कच्चे तेल की कीमतों में बड़ी गिरावट आई है। दुनिया में crude oil यानी कच्चा तेल, जिसे रिफाइन करके पेट्रोल, डीजल और गैस जैसी चीजें बनाई जाती हैं, वो पानी के भाव बिकने लगा है। साल उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद उसकी ऐसी हालत पहली बार है। लिहाजा सऊदी अरब समेत तमाम खाड़ी देशों का दिवाला निकल चुका है। अमेरिका का भी तेल निकल चुका है। रूस ने अपने एक कदम से न केवल तमाम खाड़ी देशों को घुटने पर ला दिया, बल्कि खुद की दुनिया में नई धमक जमा ली। लेकिन बड़ी बात यह है कि इस बीच भारत सरकार एक बड़ा कदम उठाने जा रही है, जिसे मास्टर स्ट्रोक कहा जा सकता है। भारत मौके का फायदा उठाकर अपने तेल भंडार भरने में लग गया है। मोदी सरकार सस्ती दर पर कच्ची तेल की खरीदारी करेगी और अपने रणनीतिक तेल भंडार को भर लेगी। सरकार ने किसी भी आपात परिस्थितियों की जरूरतों को पूरा करने के लिए ये रणनीतिक तेल भंडार बनाए हैं। मोदी सरकार ने पांच हजार करोड़ रुपए का तेल खरीदने का फैसला किया है। यह खरीदारी तीस डॉलर प्रति बैरल कीमत के आसपास होगी। एक बैरल एक सौ उनसठ लीटर का होता है। इस सौदे की डिलीवरी अप्रैल मई में होगी। इस आपूर्ति से तीन रणनीतिक पेट्रोलियम भंडारों को भर लिया जाएगा। इन तीनों भंडार की क्षमता तिरपन दशमलव तीन लाख टन की है। इनका निर्माण India Strategic Petroleum Reserve Limited ने किया है। एक सरकारी अधिकारी के मुताबिक पहले सऊदी अरामको और एडनॉक से रणनीतिक भंडार को भरने के लिए कहा जाएगा। इस भंडार के तेल का वो बाद में वाणिज्यिक उपयोग कर सकता है। यदि कंपनी इस वक्त भंडार में तेल डालने से मना करेगी तो E S P R L सरकार से जरूरी रकम मिलने के बाद खुद तेल खरीदेगी। इसके अलावा Indian oil company, B P C L जैसी सरकारी तेल मार्केटिंग कंपनियों से भी कहा जा सकता है कि वो भंडार को भरने के लिए अपनी ओर से ठेका जारी करें। माना जा रहा है कि मौजूदा रणनीतिक भंडार को यदि खाड़ी देशों के तेल से आधा भी भर लिया जाए तो सरकार को पचास से साठ करोड़ डॉलर की बचत हो सकती है। सरकार को सिर्फ मौजूदा सस्ती कीमत का ही लाभ नहीं मिलेगा, बल्कि खाड़ी देशों के तेल उत्पादकों ने तेल पर अच्छी छूट देने की भी पेशकश की है। तो भारत के पास हो जाएगा सौ दिन का भंडार। देश में आपात स्थिति में तेल खत्म नहीं हो पाए, लिहाजा भारत में रिफाइनरीज के पास आमतौर पर साठ दिनों का स्टॉक रहता है।
आपूर्ति बाधा के दौरान रिफाइनरीज में क्रूड के बहाव को जारी रखने के लिए भारत के पास विशाल भूमिगत तेल भंडारण क्षमता भी है। इन्हें स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व कहा जाता है। भारत के पास मौजूद तीन भूमिगत तेल भंडार में दस दिनों के लायक क्रूड स्टोर हो सकता है। भारत ने इन तीन तेल गुफाओं के निर्माण पर चार हजार एक सौ करोड़ रुपए खर्च किए थे। इनको आम बोलचाल में तेल की गुफाएं भी कहा जाता है। विशाखापट्टनम में मौजूद गुफा में तेरह दशमलव तीन लाख टन और मैंगलोर स्टोरेज में पंद्रह लाख टन crude oil store किया जा सकता है। वहीं कर्नाटक के पादुर में पच्चीस लाख टन क्षमता का भंडार है। इसके अलावा पादुर और चांदीखोल में पैंसठ लाख टन क्षमता के दूसरे भंडार भी बन रहे हैं। जल्द ही बीकानेर और राजकोट में दो बड़े तेल भंडार बनाने पर भी काम शुरू होगा। इनका निर्माण पूरा होने के बाद यदि इन्हें भी भर लिया जाए तो इससे एक महीने से ज्यादा दिनों की घरेलू जरूरत की पूर्ति हो जाएगी। इसके अलावा तेल मंत्रालय ने I S P R L से कहा है कि वो दूसरी जगहों पर भी भंडार बनाने की कोशिश करे ताकि किसी भी वक्त नब्बे से सौ दिनों की घरेलू जरूरत की पूर्ति हो सके। इन दिनों सस्ते में मिल रहे तेल से भंडार को भरने से सरकार को बचत तो होगी ही, बाद में इसका वाणिज्यिक लाभ भी उठाया जा सकता है। मौजूदा भंडार आधा भरे हुए हैं और पांच हजार करोड़ रुपए के बजट से तिरपन दशमलव तीन लाख टन के भंडार को बाकी आधार भी भरा जा सकता है। कैसे बनाई जाती हैं ये तेल की गुफाएं? ऑयल स्टोरेज को जमीन के नीचे पत्थरों की गुफाओं में बनाया जाता है। इसे बनाने के लिए जमीन से सैकड़ों फुट नीचे पत्थरों को काटकर जगह बनाई जाती है। ये पत्थर की मानव निर्मित गुफाएं हाइड्रोकार्बन जमा करने के लिए सबसे सुरक्षित मानी जाती हैं। ऑयल रिजर्व को तेल की सप्लाई में रुकावट आने और भारत की एनर्जी सिक्योरिटी को सुनिश्चित करने के लिए तैयार किया जाता है। ऑयल रिजर्व को Indian Strategic Petroleum Reserve Limited manage करता है। अमेरिका, जापान, चीन, यू के और ई यू जैसे देशों के पास भी इस तरह के तेल भंडार हैं। भारत ने क्यों बनाए ऑयल रिजर्व? ऑयल रिजर्व सोची समझी रणनीति के तहत बनाए जाते हैं, क्योंकि उन्नीस सौ नब्बे में खाड़ी युद्ध हुआ तो भारत दिवालिया होने की स्थिति में पहुंच गया था। उस वक्त तेल की कीमत आसमान पर पहुंच गई और भारत का इंपोर्ट बिल बढ़ गया। इसकी वजह से फॉरेन एक्सचेंज की हालत खराब हो गई और भारत के पास मात्र तीन हफ्ते के इंपोर्ट का पैसा बचा था। भारत ऊंची कीमतों पर तेल खरीदने को मजबूर था और ऐसे में अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे के अंत तक भारत के विदेशी मुद्रा भंडार में भारी कमी आई और ये एक दशमलव दो बिलियन डॉलर तक पहुंच गया था। हालांकि तब मनमोहन सिंह ने स्थिति बखूबी संभाली। उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण की नीति से अर्थव्यवस्था पटरी पर आई। इसके बाद भी तेल के दाम में उतार चढ़ाव भारत को प्रभावित करता रहा।
भारत ने इस तरह के संकट से निपटने के लिए अपनी इकोनॉमिक पॉलिसी में बदलाव किया। तेल बाजार में उत्पन्न हुई समस्या का दीर्घकालिक समाधान निकालने के लिए अटल बिहारी वाजपेयी सरकार ने उन्नीस सौ अंठानवे में ऑयल रिजर्व करने का आइडिया दिया था। लिहाजा तेल की समस्या का दीर्घकालीन हल निकालने के लिए भारत गुफाओं में तेल स्टोर करने की योजना बना रहा है। इन्हें रणनीतिक पेट्रोलियम भंडार या स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व कहा जाता है। इस बफर का उद्देश्य तेल की बाहरी कीमतों में उछाल आने या किसी अन्य परिस्थिति में तेल की आपूर्ति संकट से बचना है। तेल भंडार भरने के लिए समझौते। I S P R L ने पच्चीस लाख टन के पादुर भंडार के आधे के किराए के लिए एडनॉक के साथ ए एम यू पर हस्ताक्षर कर लिया है। पिछले साल इसने पादुर भंडार की एक चौथाई क्षमता को किराए पर देने के लिए सऊदी अरामको के साथ भी ए एम यू पर हस्ताक्षर किए थे। I S P R L ने मैंगलोर के पंद्रह लाख टन के भंडार के आधे हिस्से को पहले ही एडनॉक को किराए पर दे दिया है। इसने विशाखापट्टनम के दस दशमलव तीन लाख टन के भंडार को भी इराक के बासरा तेल से भर लिया है। संतावन फीसदी तक गिर चुके हैं क्रूड के भाव। कच्चे तेल की कीमत मार्च में ही चालीस फीसदी से ज्यादा गिर चुकी है और कच्चे तेल की कीमतें सत्ताईस डॉलर तक आ चुकी हैं। कोरोना वायरस के चलते शुरुआत के बाद से तेल की कीमत में करीब संतावन फीसदी की गिरावट चल रही है। छह जनवरी को ब्रेंट क्रूड उनसठ डॉलर प्रति बैरल पर बंद हुआ था और इक्कीस मार्च को यह गिरकर सत्ताईस डॉलर प्रति बैरल पर पहुंच गया। पहले चीन और अब पूरी दुनिया में कोरोना से उद्योग धंधे ठप हो गए। इससे क्रूड की मांग घट गई और इसकी कीमत में भारी गिरावट दर्ज की गई और ये अड़सठ डॉलर से घटकर करीब पचास डॉलर पर आ गया था। इसके बाद क्रूड का भाव बढ़ाने के लिए पेट्रोलियम निर्यातक देशों के संगठन ओपेक और रूस सहित कुछ अन्य देशों में उत्पादन घटाने को लेकर चर्चा हुई। इस चर्चा में रूस ने उत्पादन घटाने से इनकार कर दिया। इसके बाद सऊदी अरब ने अपनी तरफ से उत्पादन बढ़ाने का ऐलान कर दिया और क्रूड का भाव भी घटा दिया। इससे बाजार में मांग कम रहने के बावजूद आपूर्ति बढ़ गई और प्राइस वॉर भी शुरू हो गया। इससे क्रूड के भाव को फिर एक बड़ा झटका लगा और ये तीस डॉलर से भी नीचे आ गया। सस्ते तेल से भारत को क्या है फायदे? क्रूड का भाव घटने से भारत को और भी कई फायदे हैं। भारत अपनी अस्सी फीसदी क्रूड जरूरत की आपूर्ति आयात से करता है। इसके चलते देश की एक बड़ी पूंजी बाहर चली जाती है। तेल की कीमत यदि निचले स्तर पर बनी रही तो कम पूंजी बाहर जाएगी, इससे व्यापार घाटा कम होगा।
इसके साथ ही वित्तीय घाटा भी कम होगा। पेट्रोल डीजल की कीमत क्रूड के भाव पर ही निर्भर करती है। क्रूड सस्ता होगा तो पेट्रोल, डीजल और विमान का ईंधन भी सस्ता होगा। इसका फायदा आम लोग और उद्योग सभी को होगा। आमतौर पर सरकार क्रूड सस्ता होने पर पेट्रोल, डीजल और विमान ईंधन पर उत्पाद शुल्क बढ़ा देती है। इससे इन उत्पादों की कीमत ज्यादा नहीं घटती, यानी थोड़ा लाभ पब्लिक और उद्योग को होता है, थोड़ी कमाई सरकार की भी बढ़ जाती है। क्रूड सस्ता होने से डीजल सस्ता होता है। डीजल का असर सभी चीजों की कीमत पर पड़ता है, इसलिए क्रूड सस्ता होने पर महंगाई भी घटती है।